नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके official YouTube channel GURUji Special Classes में। मैं हूं NIMAI SANA, आपके समक्ष उपस्थित हूं Psychology विषय वस्तु को लेकर। स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं समावेशी शिक्षा की विशेषताओं के बारे में, यानी कि समावेशी शिक्षा में कौन-कौन सी खासियत है जिससे हम जो है एक बेहतर समाज का डेवलपमेंट कर सकते हैं, जिसके माध्यम से एक बेहतर राष्ट्र का निर्माण हो सकता है। तो इसके अंतर्गत जो education System में बदलाव किए गए हैं और वर्तमान समय में जो education System है वो है inclusive education System, यानी समावेशी शिक्षा प्रणाली। और समावेशी शिक्षा की क्या विशेषताएं हैं, क्या खासियत है, उनके बारे में आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे। और इसके बाद हमें समावेशी शिक्षा की आवश्यकता क्यों हुई, तो इसके बारे में भी डिटेल में स्टडी करेंगे। चलिए start करते हैं आज की क्लास और जानते हैं सर्वप्रथम समावेशी शिक्षा की क्या-क्या विशेषताएं हैं, इसके अंतर्गत कौन-कौन से महत्वपूर्ण बिंदुएं हैं जिनको हमें जानना चाहिए। तो चलिए start करते हैं आज की क्लास और जानते हैं कि समावेशी शिक्षा की विशेषताएं क्या-क्या है। तो समावेशी शिक्षा की विशेषताओं के अंतर्गत स्टूडेंट सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि इसमें शारीरिक रूप से दिव्यांग एवं सामान्य बच्चों के लिए शिक्षा का प्रावधान होता है। यानी कि समावेशी शिक्षा के अंतर्गत जो शारीरिक रूप से, यानी कि शारीरिक रूप से जो दिव्यांग बालक होते हैं और जो सामान्य बच्चे होते हैं उनके लिए शिक्षा का प्रावधान किया जाता है। यानी कि समावेशी शिक्षा के अंतर्गत एक तो आपके दिव्यांग बालक होते हैं और एक आपके सामान्य बालक होते हैं, यानी कि नॉर्मल प्लस स्पेशल दोनों ही प्रकार के बालक जो है जब शिक्षा प्राप्त करते हैं एक साथ, तो उस शिक्षा को हम कहते हैं समावेशी शिक्षा। तो पहला पॉइंट आपका ये बनता है कि समावेशी शिक्षा की विशेषता के अंतर्गत जो शारीरिक रूप से या मानसिक रूप से जो दिव्यांग बालक होते हैं उनको जब सामान्य बच्चों के साथ एक ही साथ शिक्षा प्रदान किए जाते हैं, एक ही जगह पर एक ही कक्षा में एक ही शिक्षक के माध्यम से जब शिक्षा का प्रावधान किया जाता है तो उस शिक्षा को हम inclusive education यानी समावेशी शिक्षा कहते हैं। तो I hope आपको ये पॉइंट्स इजीली क्लियर हो पाए होंगे। चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि नेक्स्ट पॉइंट में आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट में आपसे कहता है इसमें संज्ञानात्मक, संवेगात्मक तथा सृजनात्मक विकास के अवसर उपलब्ध कराए जाते हैं। देखिए समावेशी शिक्षा के अंतर्गत जो संज्ञानात्मक यानी कि जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट है या फिर जो संवेगात्मक यानी इमोशनल डेवलपमेंट है और जो आपके सृजनात्मक यानी कि जो क्रिएटिव डेवलपमेंट है, तो इन सभी डेवलपमेंट के अवसर जो है आपको इस शिक्षा के अंतर्गत प्रदान किए जाते हैं। यानी कि समावेशी शिक्षा के माध्यम से बच्चों के जो कॉग्निटिव डेवलपमेंट किए जाते हैं, यानी कि उनके ज्ञान का यानी कि उनके संज्ञान का डेवलपमेंट किया जाता है, वो किस शिक्षा के अंतर्गत किए जाते हैं, तो वो आपके समावेशी शिक्षा के अंतर्गत किए जाते हैं। उसके बाद एक होता है आपका इमोशनल यानी संवेगात्मक विकास यानी इमोशनल डेवलपमेंट। तो अपने इमोशंस को कंट्रोल करने का जो सुझाव, जो प्रावधान दिया जाता है वो भी समावेशी शिक्षा के अंतर्गत दिए जाते हैं। और जो सृजनात्मक विकास होता है यानी कि जो क्रिएटिव डेवलपमेंट होते हैं, इसके भी अवसर आपको समावेशी शिक्षा के माध्यम से प्रदान किए जाते हैं। तो ये पॉइंट्स भी आप ध्यान रखेंगे कि समावेशी शिक्षा के अंतर्गत बालकों के संज्ञानात्मक, संवेगात्मक और सृजनात्मक विकास के अवसर उपलब्ध कराए जाते हैं। और ये सब अवसर किसके माध्यम से उपलब्ध कराए जाते हैं? तो समावेशी शिक्षा के माध्यम से उपलब्ध कराए जाते हैं। I hope आपको ये पॉइंट्स भी इजीली क्लियर हो पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि यह शिक्षा बच्चों की शारीरिक, बौद्धिक, मानसिक और सामाजिक एवं सांस्कृतिक विभिन्नताओं की पहचान करती है। यानी कि जो ये शिक्षा है, यानी कि जो समावेशी शिक्षा है, वो बच्चों की शारीरिक यानी कि जो फिजिकल आपके चेंजेस होते हैं, जो फिजिकल डिफरेंसेस आप देखते हैं बालकों में, तो ये जो है समावेशी शिक्षा के अंतर्गत आपको फिजिकल डिफरेंसेस की पहचान करने में मदद करती है। उसके बाद बौद्धिक डिफरेंसेस यानी कि जो बुद्धि के आधार पर जो विभिन्नताएं आपको देखने को मिलते हैं, तो इसकी पहचान भी आपको समावेशी शिक्षा के अंतर्गत ही हो पाते हैं। और इसी तरीके से मानसिक यानी कि जो मेंटल डिफरेंसेस आप देखते हैं, प्रत्येक बच्चे की जो मानसिक क्षमताएं हैं वो भिन्न-भिन्न होती है, तो इसके बारे में भी आप समावेशी शिक्षा के अंतर्गत ही इस चीज़ की पहचान कर पाते हैं। और इसी तरीके से सामाजिक एवं सांस्कृतिक जो विभिन्नताएं हैं, यानी कि जो सामाजिक जो विभिन्नताएं हैं, यानी कि सामाजिक तौर पर जो डिफरेंसेस हैं, या फिर सांस्कृतिक यानी कि जो अलग-अलग संस्कृति के जो लोगों के जो डिफरेंसेस हैं, इसकी पहचान भी आप कौन से शिक्षण पद्धति के माध्यम से कर पाते हैं, तो इसकी जो विभिन्नताओं की जो पहचान है ये भी आप समावेशी शिक्षा के माध्यम से ही कर पाते हैं। यानी कि समावेशी शिक्षा के अंतर्गत आप शारीरिक, बौद्धिक और मानसिक एवं सामाजिक और सांस्कृतिक जो विभिन्नताएं आप पहचान करते हैं, जो भी डिफरेंसेस को आप पहचानते हैं, तो ये सब कौन से शिक्षण के माध्यम से आप करते हैं, कौन सी शिक्षा के माध्यम से करते हैं, तो उस शिक्षा को हम कहते हैं समावेशी शिक्षा। ध्यान रखेंगे स्टूडेंट्स, इस तरीके से आपसे पॉइंट्स बनाकर एग्जाम्स में प्रश्न पूछे जाएंगे कि मानसिक और सामाजिक विभिन्नताओं की पहचान हम किस शिक्षा के अंतर्गत करते हैं, तो वो ऑप्शन में होगा समावेशी शिक्षा, या फिर आपसे पूछा जाएगा एकीकृत शिक्षा, या फिर आपसे पूछा जाएगा सामान्य शिक्षा या फिर विशिष्ट शिक्षा। तो आपको बताने हैं कि कौन से शिक्षण प्रणाली के माध्यम से जो है आप बच्चों में डिफरेंसेस यानी विभिन्नताएं, विभिन्नताओं की पहचान करते हैं। I hope आपको ये पॉइंट्स भी इजीली क्लियर हो पाए होंगे। इसके बाद चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि इसमें विभिन्न प्रकार के बाधित बालकों की शारीरिक एवं मानसिक अवस्था को स्वीकार कर उनको विकास के अवसर दिए जाते हैं। यानी कि इसमें विभिन्न प्रकार के बाधित बालक, बाधित बालक का मतलब ही होता है स्टूडेंट्स कि जो बालक मानसिक रूप से या फिर शारीरिक रूप से क्षतिग्रस्त होते हैं, यानी कमजोर होते हैं, अक्षम होते हैं, ऐसे बालकों को बाधित बालक कहा जाता है। यानी कि जिनके डेवलपमेंट में बाधाएं उत्पन्न होती हैं तो इनको हम बाधित बालक कहते हैं। और इसमें विभिन्न प्रकार यानी कि समावेशी शिक्षा में विभिन्न प्रकार के जो बाधित बालक होते हैं, यानी कि उनकी शारीरिक और मानसिक अवस्था स्वीकार कर उनको विकास के अवसर प्रदान किए जाते हैं। यानी कि जो ये समावेशी शिक्षा प्रणाली है इसके अंतर्गत जो बाधित बालक होते हैं, अब जो वो बाधित बालक यानी कि जिनको हम स्पेशल बच्चे कहते हैं, उनकी शारीरिक और मानसिक अवस्था यानी कि जो भी उनकी फिजिकल जो अवस्थाएं हैं, फिजिकल स्टेज है और जो उनकी मेंटल स्टेज है जिनके कारण वो अक्षम है, उनकी उस अक्षमता को शारीरिक और मानसिक अवस्था के रूप में स्वीकार करके उनको विकास के अवसर दिए जाते हैं, यानी कि उनको विकास के अवसर दिए जाते हैं। कहने का मतलब आज की कक्षा में जो बालक हैं, अब आप जो है उन बालकों में, कुछ बालकों में शारीरिक जो अक्षमता है वो आपको देखने को मिलते हैं, कुछ बालकों में मानसिक अक्षमता है उसको देखने को मिलता है। तो उनकी अक्षमता जो है शारीरिक रूप से अक्षम हो या फिर मानसिक रूप से अक्षम हो, उनकी अक्षमता को देखकर उनको स्वीकार कर, यानी कि उनको समझकर उनके विकास के अवसर दिए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए जैसे मान लीजिए कि कोई बच्चा जो है श्रवण बाधित है, यानी कि ये शारीरिक रूप से कम सुनाई देता है, उसको श्रवण बाधित है, यानी कि कम सुनाई देता है, तो ऐसे बच्चे को आप हियरिंग मशीन प्रोवाइड करा के उसके डेवलपमेंट के आ, उसे डेवलपमेंट करने के अवसर दे सकते हैं। या फिर मान लीजिए कि कोई बच्चा जो है वो मानसिक रूप से जो है वो बीमार है या फिर मानसिक रूप से वो पिछड़ा हुआ है, तो उस बच्चे को आप संकेत के माध्यम से या फिर और तरीके से उस बच्चे को इंटरेस्ट डेवलप करके भी उस बच्चे का डेवलपमेंट कर सकते हैं, यानी कि डेवलपमेंट के आप अवसर दे सकते हैं। तो इस तरीके से जो भिन्न भिन्न प्रकार के जो बाधित बालक होते हैं, यानी कि जो अक्षम बालक होते हैं, उनकी शारीरिक और मानसिक अवस्था को पहचान कर उनको स्वीकार कर उनको विकास के नए नए अवसर प्रदान करने, ये आपके कर्तव्य बनते हैं एज अ टीचर। तो ये पॉइंट्स भी आपको क्लियर हो पाए होंगे और इस बात को भी आप ध्यान रखेंगे क्योंकि यहाँ से भी आपके एग्जाम्स में सीधे सीधे प्रश्न बनेंगे। नेक्स्ट पॉइंट बनता है स्टूडेंट्स इसके अंतर्गत कि इसमें धर्म यानी कि समावेशी शिक्षा के अंतर्गत धर्म, लिंग, जाति आदि के विभेद के बिना, यानी कि जैसे कि धर्म, लिंग, जाति के विभेद के बिना, यानी कि ऐसी जो छोटी छोटी चीजें हैं इसके बिना, यानी कि इसमें डिफरेंसेस के बिना सह संबंधित सह संबंधित एवं समायोजित रूप में रहकर बालक शिक्षा ग्रहण करते हैं। यानी कि देखिए जो बालक होते हैं समावेशी शिक्षा के अंतर्गत ना तो धर्म के आधार पर डिफरेंसेस किए जाते हैं, ना लिंग के आधार पर डिफरेंशिएट किए जाते हैं और ना ही जाति के आधार पर इनको बांटा जाता है। इन सभी चीज़ों से परे हटके सहसंबंधित यानी कि एक दूसरे के सहसंबंध कोऑर्डिनेशन बिठाकर उनको एडजस्ट करके सभी को एक साथ समायोजित करके एक साथ एक ही जगह पर एक साथ उन्हें समायोजित करके जो है उन बालकों को शिक्षा ग्रहण करने के अवसर दिए जाते हैं। ये किसके आधार पर सभी चीज़ें संभव हो पाते हैं? ये समावेशी शिक्षा प्रणाली के अंतर्गत ये सभी गतिविधियां आपको देखने को मिलते हैं। अब आपके एग्जाम्स में सीधा सीधा पूछा जाएगा कि किस प्रकार की शिक्षा में धर्म, लिंग, जाति आदि के विभेद के बिना भी बालकों को शिक्षा ग्रहण करने के अवसर मिलते हैं। तो ऑप्शन होंगे आपके पास एकीकृत शिक्षा प्रणाली के अंतर्गत या फिर समावेशी शिक्षा या फिर विशेष शिक्षा या फिर सामान्य शिक्षा। तो इस तरीके से आपके एग्जाम्स में सीधे सीधे प्रश्न पूछे जाएंगे। तो ऐसे प्रश्नों के आप आंसर तभी दे पाएंगे जब आप इनको डिटेल में स्टडी करेंगे, इनको फील करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे।
मूल उद्देश्य स्टूडेंट्स ये है कि जो समावेशी शिक्षा है इसमें दोनों ही प्रकार के बालक आते हैं, यानी कि जितने भी प्रकार के बालकों के जिक्र किए जाएंगे आपके लिए वो सभी प्रकार के बालक जो है वो समावेशी शिक्षा के अंतर्गत आते हैं। और वर्तमान समय में जो शिक्षा प्रदान किए जाते हैं वो समावेशी शिक्षा के अंतर्गत है। इसीलिए आपको क्वेश्चंस को सही ढंग से पढ़ना होगा और जहां पर भी विशिष्ट बालक आए चाहे सामान्य बालक आए, सभी प्रकार के बालक जिस शिक्षा प्रणाली से जुड़े होंगे उस शिक्षा प्रणाली का नाम ही है समावेशी शिक्षा। और वर्तमान में समावेशी शिक्षा ही एक्टिव मोड में है, इसीलिए ये काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न मेथड्स है, यानी कि काफ़ी ज़्यादा एजुकेशन के सिस्टम में मॉडर्न सिस्टम के अंतर्गत आते हैं। इसीलिए इस सिस्टम को सबसे ज़्यादा जो है प्रेफर किया जाता है, यानी पसंद किया जाता है। तो इसलिए इस बात को आप ध्यान रखेंगे कि धर्म, लिंग, जाति आदि के विभेद के बिना सहज संबंधित और समायोजित रूप में रहकर बालक शिक्षा ग्रहण किस तरीके से किस शिक्षा के अंतर्गत करते हैं, तो ये सभी जो है समावेशी शिक्षा के अंतर्गत करते हैं। I hope आपको ये पॉइंट्स भी इजीली क्लियर हो पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट और लास्ट पॉइंट आपकी समावेशी शिक्षा की विशेषताओं के अंतर्गत है, और वो है इसमें असमर्थ बच्चों के प्रति स्कूलों, अध्यापकों एवं समाज की अभिवृत्ति में बदलाव देखने को मिलता है। यानी कि जो इसमें असमर्थ बच्चे होते हैं, यानी कि जो असमर्थ बालक या फिर अक्षम बालक होते हैं, जिनको हम विशिष्ट बालक कहते हैं, यानी कि स्पेशल चिल्ड्रन कहते हैं, ऐसे बच्चों के प्रति स्कूल यानी कि जो आपके विद्यालय होते हैं या फिर विद्यालय में जो आप जैसे अध्यापक होते हैं या फिर हमारे समाज के जो लोग होते हैं, उनकी अभिवृत्ति, यानी अभिवृत्ति का मतलब होता है स्टूडेंट्स दृष्टिकोण, यानी दृष्टिकोण में बदलाव देखने को मिलते हैं। कहने का मतलब यह है स्टूडेंट्स कि पहले जो विचारधारा के लोग हुआ करते थे, जिन्होंने सबसे पहले नॉर्मल education System बनाया, उसके अंतर्गत जो विद्यालय आपके होते थे या फिर जो अध्यापक होते थे, जो गुरु होते थे या फिर जो समाज होते थे, उनके नियम बड़े कड़े थे, यानी कि उनका दृष्टिकोण अलग था, उनकी छोटी सोच छोटी मानसिकता वाले व्यक्ति थे, इसलिए उनके जो दृष्टिकोण थे वो भी छोटे थे, जिससे बच्चों का डेवलपमेंट अधिक से अधिक नहीं हो पाता था। लेकिन जिस तरीके से समय जो है परिवर्तन होता गया तो उस तरीके से लोगों के सोच में बदलाव आए और सोचा गया कि जो है इस, ये जो है कहीं ना कहीं जो है ये गलत विचारधाराएं हैं और हमें इस प्रकार की विचारधाराओं को त्याग देना चाहिए। तो उसके बाद नॉर्मल से बने Special Education System और स्पेशल से बने इंटीग्रेटेड education System, और इसके बाद इंटीग्रेटेड education System में भी बदलाव किए गए और इसकी जगह आज के समय में बने inclusive education System. तो स्टूडेंट्स ये सभी जो inclusive education System के अंतर्गत जो हम वर्तमान समय में शिक्षा ग्रहण करते हैं या फिर शिक्षा प्रदान करते हैं, ये सभी उन बच्चों के लिए है। और ये जो है एक स्कूल या फिर अध्यापक या फिर जो समाज है, इसके दृष्टिकोण में बदलाव देखने को मिलते हैं, यानी बदलाव हुए हैं तभी जो है inclusive education System को पसंद किया जाने लगा, यानी कि inclusive education System का प्रावधान किया गया। तो I hope आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे कि समावेशी शिक्षा की जो विशेषताएं हैं वो क्यों हुई है, यानी कि इसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं जिसके लिए आप समावेशी शिक्षा के अंतर्गत इस समय शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं और इसके अंतर्गत आप बच्चों को शिक्षा प्रदान भी कर रहे हैं। तो इसकी जो मुख्य विशेषताएं हैं उनको आपने जाना। I hope आपको यहाँ तक सभी पॉइंट्स इजीली क्लियर हो पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि समावेशी शिक्षा की आवश्यकता क्यों हुई। एज अ टीचर या फिर एज अ स्टूडेंट हमें समावेशी शिक्षा की आवश्यकता क्यों हुई, इसके माध्यम से हम किस तरीके से अपने समाज में बदलाव ला सकते हैं, तो उनके बारे में डिटेल में जानते हैं।
चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि समावेशी शिक्षा की आवश्यकता क्या है। यानी कि स्टूडेंट समावेशी शिक्षा जो inclusive education System की आवश्यकता क्यों पड़ी हमारे समाज में, यानी शिक्षा व्यवस्था में इतने सारे बदलाव क्यों किए गए, शिक्षण प्रणाली जो पहले सामान्य शिक्षा प्रणाली यानी कि सामान्य बच्चे ही शिक्षा प्राप्त कर सकते थे, उसके बाद विशेष शिक्षा प्रणाली और उसके बाद एकीकृत शिक्षा प्रणाली के बाद समावेशी शिक्षा प्रणाली की आवश्यकता क्यों पड़ी, इसके पीछे के कारण क्या है, तो उनको अब हम जानते हैं। तो समावेशी शिक्षा की आवश्यकता में पहला पॉइंट आपके लिए स्टूडेंट्स कि इस शिक्षा व्यवस्था में अपंग बालकों को सामान्य बालकों के साथ मानसिक रूप से प्रगति करने का अवसर प्राप्त होता है। यानी कि ये जो समावेशी शिक्षा है स्टूडेंट्स, इस समावेशी शिक्षा व्यवस्था में जो अपंग बालक होते हैं, यानी कि अपंग का मतलब होता है स्टूडेंट्स कि जो दिव्यांग बालक होते हैं, यानी कि जिनको हम स्पेशल बालक कहते हैं, स्पेशल चाइल्ड कहते हैं, जिसके अंतर्गत जो है मंद बुद्धि वाले या फिर जो शारीरिक रूप से ग्रसित बालक होते हैं, जो अक्षम बालक भी कहलाते हैं, तो इन बालकों को सामान्य बालकों के साथ यानी कि जो अपंग बालक और प्लस सामान्य बालक, इन बालकों के साथ मानसिक रूप से प्रगति करने का अवसर प्राप्त होता है, यानी कि मानसिक रूप से यानी कि मेंटली आगे बढ़ने के अवसर प्राप्त होते हैं। तो समावेशी शिक्षा की आवश्यकता क्यों हुई, तो इसके अंतर्गत क्या होता है स्टूडेंट्स, पहले क्या होते थे कि जो भी आपके education System थे उसमें सामान्य बालकों को ही शिक्षा की आवश्यकता हुआ करती थी, यानी कि सामान्य बालक ही शिक्षा प्राप्त कर पाते थे। लेकिन education System में बदलाव किया गया और एक नियमित अंतराल के बाद क्या किया गया, जो अपंग बालक होते हैं यानी कि जो अक्षम बालक होते हैं उनको भी शिक्षा की मुख्य धारा में जोड़ा गया। तो समावेशी शिक्षा की आवश्यकता क्यों हुई, तो समावेशी शिक्षा के अंतर्गत जो आपके विशिष्ट बालक होते हैं यानी कि जिनको हम अपंग बालक या फिर अक्षम बालक भी कहते हैं, इन बालकों को सामान्य बालकों के साथ मानसिक रूप से यानी कि मेंटली तैयार होने के लिए उनको अवसर प्राप्त कराए जाते हैं। तो इसीलिए यदि आप अपंग बालकों को सामान्य बालकों के साथ मानसिक रूप से प्रगति करवाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको समावेशी शिक्षा की आवश्यकता होगी, यानी कि इसके लिए आपको समावेशी शिक्षा के अवसर उपलब्ध कराने होंगे। तो इसीलिए समावेशी शिक्षा की आवश्यकता हुई कि जो अपंग बालक होते हैं उनको भी मानसिक रूप से आगे बढ़ने के अवसर मिलने चाहिए। I hope आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे और इस पॉइंट को भी समझ पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि इसमें बालकों में सामाजिक नैतिक गुण, प्रेम, सहानुभूति, आपसी सहयोग आदि गुणों का समावेश होता है। देखिए समावेशी शिक्षा के अंतर्गत क्या होता है कि इसमें बालकों में जो सामाजिक गुण होते हैं या फिर जो नैतिक गुण होते हैं या बालकों में जो आपस में प्रेम होते हैं, सहानुभूति होती है और आपसी सहयोग होते हैं, यानी कि आपस में जो कोऑर्डिनेशन होते हैं आदि जो गुण होते हैं, इनका समावेश होता है। यानी कि ये सभी चीजें जो है इसके अंतर्गत इंक्लूड होते हैं। यानी कि इसमें क्या होता है कि बालक के जो सामाजिक गुण होते हैं या फिर जो नैतिक गुण होते हैं या जो प्रेम होते हैं, सहानुभूति, आपसी सहयोग, इस प्रकार की जो भी विचारधाराएं हैं, जो भी कंडीशंस हैं, ये सभी गुण जहां पर समावेश होते हैं, यानी कि जहां पर एक साथ मिलते हैं, वहां पर समावेशी शिक्षा होती है। तो इसलिए यदि आप बालकों में सामाजिक नैतिक गुण, प्रेम, सहानुभूति, आपसी सहयोग आदि गुणों को समावेश करना चाहते हैं, मिलाना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको समावेशी शिक्षा का प्रावधान करना होगा। तो ये सभी गुण यदि आप विकसित करना चाहते हैं तो ये सारी चीजें आप समावेशी शिक्षा के माध्यम से ही विकसित कर सकते हैं। इसीलिए इन सभी गुणों को विकसित करने के लिए समावेशी शिक्षा की आवश्यकता हुई। इसीलिए education System में बदलाव किए गए और इसको जो है inclusive education System बनाया गया। I hope आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे और इन महत्वपूर्ण बिंदुओं को भी समझ पाए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट आपसे क्या कहता है। तो नेक्स्ट पॉइंट आपसे कहता है स्टूडेंट्स कि इसमें अपंग तथा सामान्य बालक के बीच एक प्राकृतिक वातावरण बनता है जिससे बालकों में एकीकरण संभव होता है। यानी कि इसमें जो अपंग बालक होते हैं, यानी कि जिनको स्टूडेंट्स हम अक्षम बालक कहते हैं, विशिष्ट बालक कहते हैं, तो ऐसे बालक जब सामान्य बालक के साथ, यानी कि इसमें अपंग और सामान्य ये जो दोनों बालक होते हैं, यानी कि ये दोनों प्रकार के जो बालक होते हैं, इन बालकों के बीच एक प्राकृतिक वातावरण यानी कि जो नेचुरली एनवायरनमेंट डेवलप होता है, यानी कि प्राकृतिक वातावरण बनता है जिससे बालकों में एकीकरण संभव, संभव होता है। यानी कि जिसके माध्यम से बालकों में क्या होता है, एकीकरण। एकीकरण का मतलब होता है इंटीग्रेशन, यानी कि अपंग बालक और सामान्य बालकों के बीच एक प्राकृतिक वातावरण, जैसे कि जो अपंग बालक होते हैं वो अपने आप को जो है वो विशिष्ट नहीं समझते, वो भी अपने आप को नॉर्मल बच्चों की तरह ही समझते हैं और इसी तरीके से उनके बीच में एक नेचुरली वातावरण यानी कि जो एनवायरनमेंट क्रिएट होता है। जैसे कि पहले जो है अपंग बालक और जो सामान्य बालकों में जो भेदभाव हुआ करते थे, उस भेदभाव की जो खाई है उसको समाप्त किया जाता है। और ये एक ऐसा education System है जिसमें हर प्रकार के बालक आपस में एक दूसरे के साथ मिलते हैं और इनके बीच में एक नेचुरल एनवायरनमेंट डेवलप होता है जिसके माध्यम से एकीकरण संभव हो पाता है। तो इसीलिए स्टूडेंट्स इस शिक्षण प्रणाली बहुत ज्यादा आवश्यकता हुई, क्योंकि इसके माध्यम से समाज में जो भेदभाव, जो रूढ़िवादी विचारधाराएं पहले से चले आ रहे थे, उसको समाप्त किया गया। इसीलिए समावेशी शिक्षा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और आपको भी जानना जरूरी है, क्योंकि यहाँ पे सीधा-सीधा आपसे पूछा जाएगा कि किस प्रकार की शिक्षा में अपंग और सामान्य बालकों के बीच एक प्राकृतिक वातावरण का निर्माण होता है। तो आपको बताना है कि ऐसे जो नेचर, नेचुरल एनवायरनमेंट क्रिएट होते हैं वो समावेशी शिक्षा के अंतर्गत होते हैं। और ऐसे भी आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सी शिक्षा में सामान्य और अपंग बालकों के बीच एकीकरण संभव होता है, यानी कि इंटीग्रेशन डेवलप हो पाते हैं, तो ये भी आपके समावेशी शिक्षा के अंतर्गत हो पाते हैं। आई होप आप मेरी बातों को समझ पा रहे होंगे और इस तरीके के पॉइंट्स को आप भी आप ध्यान रखेंगे, क्योंकि एग्जाम्स में ऐसे छोटे-छोटे इंपॉर्टेंट पॉइंट से आपके एग्जाम्स में प्रश्न बनाते हैं। आई होप आपको यहाँ तक सभी पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं लास्ट पॉइंट इस समावेशी शिक्षा की आवश्यकता के अंतर्गत क्या है। तो इसमें बताया गया स्टूडेंट्स कि इसमें समानता के सिद्धांत का अनुपालन होता है, यानी कि समानता, समानता का मतलब होता है इक्वलिटी। तो इक्वलिटी के सिद्धांत यानी कि इक्वलिटी लॉ का अनुपालन होता है, यानी कि इसके अंतर्गत क्या होता है कि समावेशी शिक्षा में किसी भी बच्चों के बीच में विभेद नहीं किया जाता, सभी बच्चों को एक समान समझा जाता है, इसीलिए समानता के सिद्धांत का अनुपालन होता है। यानी कि यहाँ पर किसी भी बच्चे को लेकर आप भेदभाव नहीं करते हैं। ये एक ऐसी शिक्षण प्रणाली है जिसमें सबको बराबर के मौके मिलते हैं, सबको बराबर समझा जाता है और अध्यापक सभी बच्चों को बराबर समझते हैं। तो समानता के सिद्धांत का अनुपालन किस शिक्षा के अंतर्गत होता है, तो ये अगर आपके एग्जाम्स में प्रश्न पूछा जाता है तो आप बताएंगे समावेशी शिक्षा के अंतर्गत। आई होप आप मेरी सभी बातों को समझ पाए होंगे और ये भी समझ पाए होंगे कि समावेशी शिक्षा की आवश्यकता क्यों हुई, क्यों हमारे education System में बदलाव किए गए, एक नियमित समयांतराल के बाद education System में बदलाव किए गए और वर्तमान समय में क्यों समावेशी शिक्षा को बहुत अधिक महत्व दिया जाता है, इसकी क्यों आवश्यकता हुई, तो उन सभी पहलुओं को आप समझ पाए होंगे। आई होप आप यहाँ, आपको मैंने यहाँ तक जो भी बातें बताई समावेशी शिक्षा की विशेषताओं से लेकर और समावेशी शिक्षा की आवश्यकता क्या है, ये वो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है स्टूडेंट्स जहां से आपके एग्जाम्स में सीधे-सीधे प्रश्न उठाए जाएंगे। तो इन सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं को आप ध्यान रखेंगे। मैं आशा करता हूं कि आप इन्हीं पॉइंट्स को प्रॉपर नोट्स के तहत आप नोट्स बनाएंगे और उन नोट्स को समय-समय पर रिवाइज करते रहेंगे ताकि इन महत्वपूर्ण बिंदुओं से आप परिचित रहें और इन्हीं में से कोई आपको ऑप्शंस में ज़रूर दिखेंगे। और यदि आप इस तरीके से प्रॉपर नोट्स बनाते हैं और उसको रिवाइज करते हैं समय-समय पर, तो फिर इनसे रिलेटेड जो भी प्रश्न आपके एग्जाम्स में पूछे जाएंगे वो आपके जो है बिल्कुल राइट होंगे। आप कभी भी ऐसे प्रश्नों को गलत नहीं करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरीके के बेनिफिशियल वीडियो जब भी मैं आपके लिए बनाऊं तो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद। जय हिंद।